वेलकम तो लवले स्पिक्स चैनल आज हम डिसकस करेंगे कैसे स्प्राइट लैब में गेम क्रियेट करते हैं या फिर अगर अभी कोडोना के बारे में कुछ मैसेज देना है हमें तो उसके लिए कैसे एक मैसेज के लिए व्यू बनाते हैं वो डिसकस करते हैं तो यह बहुत इ लिखना होगा, जैसे क्या run करना है, for loop, else loop, variable कॉन यूज़ करना है, तो यह code mode है, चले मैं आपको दिखाती हूँ, तो जब आप code mode में जाएंगे, तो कुछ code आपको लिखना होगा, और costumes में जाएंगे, तो क्या करना होगा, यहार यह सब देखिए, costumes है, यह सब देख रहे हैं, paint, यह फिर dog, यह सब सेप का, आप costumes यहां यूज़ कर सकते हैं, paint के लिए यूज़ कर सकते हैं, इसको डिलीट करने के लिए, फिर paint brush यूज़ कर सकते हैं, तो भी color आपको चाहिए, pixels में value दिया हुआ है, तो यह सब है, ओके, तो पहले मैं क्या select करती है, code mode में आपको बताती हूँ, तो हम जाएंगे code mode में, और यहां देखिए, world में क्या क्या option है, set background color, random color, set background to city, city में आप बहुत सारे options है, code, desert, desert road, तो यह सब option है, अभी मुझे इसका जरूरत नहीं है, तो इसको क्या करूँगे, drag करके इधर drop कर दूँगी, जहां से लाए थे block से, y फिर से रख दूँगी, तो वो delete हो जाएगा, यहां देखिए locations है, location में random location, location x, y, 100, 100, यह x, y क्या है, चुली जब आप यहां करसर ले जाएंगे, तो देखिएगा, x, 148, y, 320, grid दिखा रहा है, मतलब किस position में मुझे जो भी object बनाना है, वो किस position में मैं यहां रखना चाहरी हूँ, यहां रखना चाहरी हूँ, तो वो सब grid position, यहां location बताता है, x मतलब horizontal और y मतलब vertical direction, location of my sprite मतलब, जो भी object डाल रही हूँ, उसका location यहां किस जगा पर होना चाहिए, वो location बता रहा है, okay, accents में क्या-क्या, change color of, remove color from, move, turn, set, यह सब आपको जो भी चाहिए, यहां scroll bar है, देख सकते हैं, आप उपर नीचे जाकर, जो भी आपको चाहिए, वो शूच कर सकते हैं, जहांए pixels में यह value है, 10, towards, 10 के जगब पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, इसको, देखिए, मैं यहां 70, 107 लिख दी, जो भी आपको चाहिए, 70 लिख ना है, तो 70 लिख दीजिए, okay, तो अभी मुझे इसका जोरत नहीं है, इसको, तो delete कर दी, यहां loops में देखिए, repeat 10 times, do, forward loop है, तो यह सब क्या, loop का use करके, कोई भी work function, बहुत easy बना लेते हैं, यहां variables, अगर आपने मेरा पिछले के वीडियो को नहीं देखा है, तो आप please जाएए, मैंने basic label से game play करना start किया है, जैसे कि dancing robots, angry bird games, pong game, यह सब मैंने basic label से start किया है, तो आप please playlist में चेक कीजे, मैं नीचे दे दूँगे description में, यहां देखिए match है, मतलब क्या हमें match का कोई integer value random select करना है, यह सब, ओके तो चली मैं start करती हूँ, यहां win run, मतलब जब हमारा यह run करेंगे, तो क्या करना है हमें, तो चली मैं world में जाती हूँ, यहां set background color है, color है, उससे पहले मैं sprites में कुछ select करती हूँ, make new sprite set यह है, तो च new जो है, इसके जगह पर चली मैं कुछ और लेती हूँ, तो यहां select करूँगे, जो भी आपको picture से, यहां से select करना है, so आप कर सकते हैं, या more का option भी है, draw का भी option है, आप भी अगर कुछ बनाना चाहते हैं, तो बना सकते हैं, तो चली मैं इसमें से, यह select कर लेती हूँ, okay, चली मैं यहां चाहती हूँ, अगर select करना, something 81, okay, 82, 284, और यहां चाहती हूँ, तो चली आप इसको value change करते हैं, तो यहां गया है, grid position में, और देखिए, यहां select कर ली, तो यह change हो गया value, 77 and 331, अगर आपको इसको और भी change करना है, तो करने के लिए फिर यहां ख्लिक कीजिए, और यह आपको view दिखाएगा, किस position में, आपको select करना है, okay, so अब मैं क्या करती हूँ, sprite begins लेना है, मुझे, तो actions में गई, और देखिए, यहां क्या-क्या value है, move का option है, pixels, okay, मुझे चाहिए, sprite begins, so behaviors में देखते है, sprite begins और sprite stops है, यहां से जो भी image आपको select करना है, कर सकते हैं, चलिए, sprite begins को मैं select की, और यहां drop की, यहां इसके जगह पर इस image को लगाना है, तो यहां select की मैं, कौन सा image था हमारा, यह, चलिए, इसके जगह पर भी मैं यह रख देती हूँ, so sprite begins हो गया, begins के बाद क्या करना है हमें, move इसको east side लाना है, हमारे क्या बनाना है, जब यह एक इधर आएगा और यह एक इधर आना है, तो हमको message देना है कि distance maintain करें, नहीं तो corona हो जाएगा, distance अगर maintain करते हैं, तो आप safe है, तो चलिए इसके लिए, हम begins, और यहाँ move east करते हैं, इसको इधर लाना है, so behaviors में जाएंगे, यहाँ देखे, moving east, moving north, moving south, moving west, जो भी आपको चाहिए, चलिए मैं moving east लिख लेती हूँ, तो drag drop की, और अब क्या करना है, फिर से make new sprite add, मतलब एक यहाँ से आएगा, और एक यहाँ से आएगा, so मैं जाती हूँ sprites में, और इसको मैं make new sprite को select की, और drop की, यहाँ चलिए, इसके जगह पर कुछ और भी आप रख सकते हैं, मैं चलिए यहाँ यह ले लेती हूँ, ओके, और sprite add, इसका क्या position रखना है, इसको मुझे यहाँ रखना है, ओके, यहाँ से यह start होगा आना, तो यहाँ का position क्या है, 6, 3, 3, 3, 3, 4, चलिए यहाँ select करती हूँ मैं, और यहाँ से इसको यहाँ रखती हूँ, यहाँ, ओके, तो इस position पर रख दी, और फिर से sprite begins करना है, तो चलिए actions में जाते हैं, किदर है location behavior, sprite begins की, और इसको drop की, इसके जगा पर भी, इसी elephant को ले लेती हूँ, तो चलिए मैं यह यहाँ select की, और फिर से begins moving ist करना है, तो behavior में गई मैं, so यह east में आ रहा है, और अब इससे हमको क्या लाना है, west में, तो behaviors में गई, और यहाँ move, west, moving, west select की, और यहाँ drop कर दी, ओके, तो चलिए इसको run करके देखते, तो देखे, यह क्या हो रहा है, दोनों collide होकर, इस side आ रहा है, जा रहा है, अभी मुझे क्या करना है, चलिए reset करती हूँ, और इसके नीचे, make new six sprite add, फिर से लेती हूँ, तो sprites में जाती हूँ, और make new, इसको select करती हूँ, और यहाँ डालती हूँ, यहाँ जो figure है, उसको मैं change करती हूँ, कुछ virus type का दिखाती हूँ, चलिए कौन सा virus type का है, more में जाते, और यहाँ देखे, genetic items, gameplay, food, environment, characters, animals, चलिए, animals में मैं जाकर select करती हूँ, कुछ, यह देखे, scroll bar है, जब आप इसको नीचे करेंगे, तो यह scroll होगा नीचे, तो चलिए, मैं यह ले लेती हूँ, ओके, तो इसके जगब पर मैं यह रख देती हूँ, समझे, यह coronavirus है, और यहाँ starting at, इसका grid set करना है हमें, तो इसको मैं कहां लेती हूँ, चलिए, 200 और 330 पर लेती हूँ, इसको थोड़ा और down कर देती हूँ, यहाँ लिख देती हूँ, ओके, तो यहाँ मैंने set कर दिया, अब so title screen, मतलब title क्या set करना है, आपको तो text में जाएंगे, यहाँ देखे, so title screen, title और subtitle है, तो इसको drag की में, और यहाँ drop की title में, आपको जो भी लिखना है, चलिए, मैं लिख देती हूँ, corona message, corona message, और subtitle में लिख देती हूँ, keep a safe distance, keep a safe distance, ओके, so मैं, keep a safe distance लिख दी यहाँ, और चलिए, अब इसको set करके देखते है, क्या आ रहा है, देखे, यह दोनों क्या हूँआ, collide हुआ, और इसको अब यहाँ move करना है, बीच में जब कोडोना से, वो आएगा, तो चलिए, मैं इसको set करती हूँ, so मैं events में जाती हूँ, और देखे, यह विन, यह और यह touches, मतलब दोनों जब एक दूसरे को touch करेंगे, तो मैं इसको drag की यहाँ, और यह यहाँ drop की, इसको यहाँ drop की, तो क्या है when, इसके जगा पर मैं इस दोनों को set करूँगी, तो चलिए, मैं यह दोनों picture set करती हूँ, एक यह, और यह क्या था हमारा, यह वाला picture, तो यह और यह जब touch करेगा, तो क्या होना है, sprite stops, तो चलिए actions में गई, तो मैं behavior में जाऊंगी, और sprite stops लोंगी, तो चलिए यहाँ यह लेती हूँ, sprite stops, और इसके जगा पर first वाला image डाल देती हूँ, क्या था हमारा, यह image था, okay, stops में क्या होना है, moving east, मतलब यह east की side move करे, तो उसके लिए हम जाए, behaviors में, और यहाँ से moving east सेलेक्ट करके, यहाँ drop कर देंगे, तो चलिए मैं इसको drag करती हूँ, थोड़ा उपर, और यहाँ moving east हो गया, और second sprite जो था, actions में गई, location, behavior, second sprite क्या था, उसको मैं क्या करूंगी, stops, यहाँ second image क्या था हमारा, यह था, नहीं, elephant था, तो चलिए elephant डाली, और stops क्या करना है, हमें moving south, तो फिर गई मैं, events में, behaviors में, moving south किदर है, यहाँ से drag की, और इसको drop की, अब चलिए run करके देखते, तो देखे, क्या हो रहा है, so friends, देखा, आपने कैसे, यह keep a safe distance, और corona का message दे रहा है, अगर यह यहाँ आता है, दोनों अगर distance नहीं, maintain करेंगे, तो क्या हो सकता है, तो देखे, इसका क्या code है, when run, जब यह program run करेगा, तो क्या होगा, make new, यह है sprite at, इसके जग़ा पर आपको, जो भी option में लेना है, आप ले सकते हैं, draw more का भी option है, more पर भी जाकर, आप select कर सकते हैं, चलिए character से select कर लेते हैं, यह select किया मैंने, तो, अब इसके जग़ा पर आप चाहें, तो इसको भी select कर सकते हैं, अब जहाँ जहाँ वो था, उसके जग़ा पर मुझे यह select करना होगा, तो चलिए मैं वापस से वही रख देती हूं, जो भी था, so sprite begins, जब यह और यह दोनो move होना start होगा, moving east, यह क्या है, east की side move कर रहा है, और यह क्या है, west की side, so making new, फिर मैंने यह बनाया, और sprite add, उसको यहाँ डाला, यह जो grid position, so कर रहा है, 345 क्या है, x value का grid है, 313 क्या है, y value, उसके बाइद फिर से sprite begins, मतलब जब यह begin करेगा, start होगा, move होना, the screen title, title क्या है, so कर रहा है, title में है, corona message, और subtitle में क्या है, keep a safe distance, उसके बाद क्या हो रहा है, जब यह और यह touch हो रहा है, मतलब, when यह sprite और यह sprite touches, sprite stops, यह move करना बंद हो जाएगा, और यह भी move करना बंद हो जाएगा, जब मैं यह move करना हटा दूँगी, तो देखिए क्या होता है, यह move करते हुए, एक डूसरे को cross कर जा रहा है, but मैं यह क्या की हूँ, move करना, stop की हूँ, और उसके बाद, यह जो corona था, वो भी move करना stop हुआ है, तो देखिए चलिए इसको run करके देखते है, तो देखिए stop हुआ, और keep a safe distance का message दे रहा है, so thank you friends, and subscribe my channel, और भी आपको game देखना है, तो please playlist में check करें, thank you,